दोस्तों, स्टडी विद कॉन्सेप्ट के इस स्टडी प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है और साथ ही स्वागत है हमारे इस महा-सीरीज में। तो क्लास एलेवंथ है history एनसीईआरटी के श्रृंखला में आगे बढ़ते हुए आज हम देखेंगे आधुनिकीकरण की ओर। तो काफ़ी इम्पोर्टेंट चैप्टर है ये, तो स्टार्ट करते हैं। कह रहा कि पिछले भाग में आपने मध्यकालीन और प्रारंभिक आधुनिक विश्व की कुछ महत्वपूर्ण ऐतिहासिक प्रक्रियाओं का अध्ययन किया। सामंतवाद, यूरोपीय पुनर्जागरण और यूरोप तथा अमेरिका के बीच संपर्क अथवा टकराव। जैसा कि आप समझ गए होंगे, आधुनिक विश्व को बनाने में जिन घटनाओं का योगदान रहा वे इसी समय हुई। तो हम लोगों ने देख लिया था अरावाक जो जन समुदाय था, कैरिबे था और एस्टेक था, माया था, ये सारे हमने संघर्षों को देख लिया था। तो यदि आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा है तो एक बार जाकर के देख लीजिए, क्योंकि तुलनात्मक रूप से वहाँ पर कई सारे स्टेटमेंट हैं, तो हो सकता है कि यूपीएससी वहाँ से क्वेश्चन को उठा दे। और कई सारी शब्दावलियाँ भी हैं वहाँ पे जिसको बाकायदा हाईलाइट किया गया है और साइड में उसको नोट डाउन भी किया गया है। ठीक है, तो कह रहा है कि ये इसी समय हुई, खास तौर से पंद्रहवीं शताब्दी के मध्य से। विश्व इतिहास के दो अन्य परिवर्तनों ने ऐसी ज़मीन तैयार की जिसे आधुनिकीकरण कहा गया। यह थे औद्योगिक क्रांति और राजनीतिक क्रांतियों की लड़ी जिसने प्रजा को नागरिक में तब्दील कर दिया। तो ये सारी चीज़ें आप अच्छे तरीके से सर ने इकोनॉमी में औद्योगिक क्रांति के बारे में पढ़ाया था और एनसीईआरटी में भी स्टार्टिंग में आप लोग इसको पढ़े होंगे काफ़ी अच्छे तरीके से। इन राजनीतिक क्रांतियों की शुरुआत अमेरिकी क्रांति, तो ये अमेरिकी क्रांति कब हुई थी, और फ्रांसीसी क्रांति, तो ये फ्रांसीसी क्रांति कब हुई थी, इसका डेट आप थोड़ा सा ध्यान में रखेंगे क्योंकि ये पूछ लेता है। तो विश्व इतिहास का मैंने एक चैप्टर आपको पढ़ाया था, हालांकि वो प्री के हिसाब से इतना इम्पोर्टेंट नहीं था, तो उसमें ये सारी चीज़ें बहुत अच्छे तरीके से दी गई हैं एक कहानी की तरह। तो वहाँ पर ये सारे डेट आपको मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ, लेकिन फिर भी यहाँ पर ये अमेरिकी क्रांति कब हुई थी और, और फ्रांसीसी क्रांति कब हुई थी, इसका थोड़ा सा ध्यान में रखेंगे। ब्रिटेन दुनिया का पहला औद्योगिक राष्ट्र रहा है। विषय नौ में आप इसका अध्ययन करेंगे कि ऐसा कैसे और क्यों हुआ। तो अभी ये जब नौ में आएगा, नौवें अध्याय में जब हम देखेंगे इसको। लंबे अरसे से यह समझा जाता था कि ब्रिटेन के औद्योगिकीकरण ने दूसरे देशों के औद्योगिकीकरण के लिए आदर्श नमूना प्रस्तुत किया। विषय नौ में किए गए विचार विमर्श से आपको पता चलेगा कि इतिहासकारों ने औद्योगिकीकरण संबंधी पहले के कुछ विचारों को लेकर प्रश्न उठाए हैं। तो जाहिर सी बात है, पहले इसको अच्छा अच्छा समझा गया, लेकिन जब अलग-अलग इतिहासकार आए तो उन्होंने अपना अलग-अलग तर्क दिया और जाहिर सी बात है कि अब इतने सारे इतिहासकार हैं तो उनका तर्क तो एक जैसा नहीं रहेगा। इसलिए कहते हैं कि जब भी आप लोग इंटरव्यू में बैठिए तो आपका तर्क चाहे जैसा भी हो, आप जिस भी वे में हो, सपोज आपसे अगर क्वेश्चन पूछ ही लेता है कि आपके पास ये कंडीशन है, एक तरफ, आ, एक तरफ आपकी, आप जिस लड़की से प्रेम करते हैं वो खड़ी है, एक तरफ आपकी माँ खड़ी है, वो बोल रही है कि माँ को चुनो, चुनोगे तो मैं जान दे दूँगी, और माँ कह रही है अगर उसको चुनोगे तो मैं जान दे दूँगी, ऐसे एक एग्जाम्पल लीजिएगा, ठीक है।
तो ऐसे कंडीशन में आप जिस एक को भी चुने, क्योंकि कई सारे इंटरव्यूअर्स होते हैं, आप यूट्यूब पे देखे होंगे, इस तरीके के क्वेश्चन पूछते हैं। तो क्या होता है कि ऐसे जब कंडीशन है, इसको कहते हैं एथिक्स ही है ये, एथिक्स का केस स्टडी होती है, उसमें आपका प्रेजेंट ऑफ माइंड कितना काम कर रहा है। तो present of present of mind को चेंज कर सॉरी परखने के लिए ऐसा किया जाता है कि आप कितना सही डिसीजन ले सकते हैं और कितना फास्ट ले सकते हैं, और यदि आप डिसीजन ले रहे हैं तो उसके प्रति आप कितने तटस्थ हैं, ठीक है। तो उस कंडीशन में यदि आप माँ को चुनते हैं तो उसका भी तर्क आपके पास मजबूत होना चाहिए, यदि आप लड़की को चुनते हैं तो उसका भी आपका आपके पास तर्क मजबूत होना चाहिए। तो उसी तरीके से जो यहाँ पर इतिहासकार आए तो उन्होंने अपना अलग-अलग तर्क प्रस्तुत किए और उनके पास वो, उनके पास उन तर्कों का जो है मजबूती भी था, एक तरीके से कह सकते हैं। अगर मजबूती नहीं होती तो शायद इतिहास नहीं लिखा जाता। तो यही सारी चीज़ें हैं, तो वो हम आगे पढ़ेंगे। तो यहाँ पर पूरे विषय नौ के बारे में ही बताया गया है, एक भूमिका तैयार की जा रही है कि हाँ आपको क्या-क्या चीज़ें नीचे पढ़ने को मिलेंगी। तो यहाँ पर टाइम देने से कोई फ़ायदा है नहीं, तो इसको करते हैं हम लोग क्रॉस, आते हैं सीधा नीचे। यूरोपीय शक्तियों ने औद्योगिक क्रांति के बहुत पहले से अमेरिका, एशिया और दक्षिण अफ्रीका के हिस्सों में उपनिवेश बनाना शुरू कर दिया था। दसवां विषय आपको यूरोपीय उपनिवेशवाद, उपनिवेश, उपनिवेशियों द्वारा अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया के मूल निवासियों के साथ किए गए बर्ताव की कहानी बताता है। तो यहाँ से भी कुछ भी नहीं है। अब यहाँ पर विषय दसवां ला दिया कि दसवें में आप ये पढ़ेंगे, तो इसे भी आप छोड़ दीजिए, जो इम्पोर्टेंट होगा हम केवल उसी को देखेंगे। यहाँ भी कुछ नहीं है, आपकी भूमिका ही बस तैयार की गई है, ठीक है, ये भी आप छोड़ सकते हैं। एक काम करते हैं, हम सीधे आते हैं उसी पे, औद्योगिकीकरण पे आते हैं। यहाँ काल के बारे, काल रेखा के बारे में बताया गया, थोड़ा सा यहाँ देख लेंगे, जो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट होगा हमारे लिए उसको देखेंगे। तो दास व्यापार पर प्रतिबंध कब लगाया गया था, थोड़ा सा ये डेट याद रख लेंगे, आ, किस ईयर में हुआ था, और फिर से इसे कब लागू किया गया था, ये भी आप इसको एक बार देख लेंगे, क्योंकि दास व्यापार से पूछ लेता है आपसे क्वेश्चन। यहाँ पर थोड़ा सा साइंस भी पूछ लेता है। तो पौधों और जानवरों का वर्गीकरण किसने किया था, तो कैरोलस लीनियस ने किया था, ये थोड़ा सा ध्यान में रखेंगे, ये छोड़ दीजिए। यहाँ से भी आपका कोई क्वेश्चन नहीं बनेगा, ये भी छोड़ दीजिए, कुछ भी नहीं है, सीधा हम वहाँ पर आते हैं, ठीक है। ये बस ऐसे ही फैक्ट दिया है, इतना फैक्ट नहीं पूछेगा आपसे। सीधे आते हैं औद्योगिक क्रांति पे। यहाँ पर कह रहा है कि ब्रिटेन में 1780 के दशक और 1850 के दशक के बीच उद्योग और अर्थव्यवस्था का जो रूपांतरण हुआ उसे प्रथम औद्योगिक क्रांति के नाम से पुकारा जाता है। इस क्रांति के ब्रिटेन में दूरगामी प्रभाव हुए। बाद में यूरोप के देशों और संयुक्त राज्य अमेरिका में ऐसे ही परिवर्तन हुए और उन परिवर्तनों का उन देशों तथा शेष विश्व के समाज और अर्थव्यवस्था पर भी काफ़ी प्रभाव पड़ा।
ब्रिटेन में औद्योगिक विकास का यह चरण नई मशीनों और तकनीकियों से गहराई से जुड़ा है। इन मशीनों तथा तकनीकों ने पहले ही हस्तशिल्प और हथकरघा उद्योगों की तुलना में भारी पैमाने पर माल के उत्पादन को संभव बनाया। तो जाहिर सी बात है कि जब मशीन है और कहाँ हस्तशिल्प उद्योग की बात कर रहा है, तो भला ये कैसे उत्पादन भी ज़्यादा होगा, प्लस इसकी जो गुणवत्ता होगी, गुणवत्ता वो भी काफ़ी अच्छी होगी, और जो प्रतिस्पर्धा है, प्रतिस्पर्धा तो इसमें भी ये काफ़ी आगे निकलेंगे। तो वही कॉन्सेप्ट यहाँ पर बता रहा है। इस अध्याय में कपास और लोहा उद्योग में हुए परिवर्तनों की रूपरेखा दी गई है। ब्रिटेन के उद्योग में शक्ति के एक नए स्रोत के रूप में भाप का व्यापक रूप से प्रयोग होने लगा। इसके प्रयोग से जहाज़ों और रेलगाड़ियों द्वारा परिवहन की गति अधिक तेज हो गई। तो आपने पता ही होगा कि भाप का जो इंजन था, भाप का इंजन, तो जाहिर सी बात है जब ये चीज़ें आ गई तो आवाजाही काफ़ी सुगम हो जाएगा। और भाप के भाप के इंजन का खोज किसने किया था? जेम्स वाट ने किया था। ये भी ध्यान रखेंगे, जेम्स वाट, ठीक है, जेम्स वाट ने किया था। जिन आविष्कार जिन जिन आविष्कर्ताओं तथा व्यापारियों ने ये परिवर्तन लाने में योगदान दिया था, उनमें से बहुत से लोग व्यक्तिगत रूप से न तो धनवान थे और न ही न ही वे बुनियादी विज्ञानों जैसे भौतिकी अथवा रसायन में शिक्षित थे, जैसा कि उनमें से कुछ वैज्ञानिकों की पृष्ठभूमि पर नज़र डालने से पता चलेगा। तो इतिहास तो वही रचता है जिनके पास कुछ भी नहीं होता, इसलिए आप लोग भी घबराइए मत, एकदम मन से मेहनत कीजिए, सफलता जरूर मिलेगी। आगे चलकर औद्योगिकीकरण की वजह से कुछ लोग तो समृद्ध हो गए, पर इसके प्रारंभिक दौर को लाखों लोगों के काम करने की खराब एवं बदतर रहन सहन की परिस्थितियों से जोड़ा जाता था। इनमें जोड़ा जाता है, इनमें स्त्रियां और बच्चे भी शामिल थे। इससे विरोध भड़क उठा। फलस्वरूप सरकार को कार्य करने की परिस्थितियों के नियंत्रण के लिए कानून बनाने पड़े। तो ये एक भूमिका तैयार किया है, हालांकि इसी में सारे कॉन्सेप्ट हैं, तो इसको एक बार ऐसे ही कहानी की तरह पढ़ लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर क्या पता दे ही दे कि जब ब्रिटेन में औद्योगिकी का विकास हुआ तो हमारे यहाँ हस्तशिल्प और हथकरघा उद्योगों में काफ़ी बड़े पैमाने पर क्या हुआ, उत्पादन हुआ। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हैं, यहाँ से आप एक बार कॉन्सेप्ट को अच्छे से समझ लेंगे। औद्योगिक क्रांति शब्द का प्रयोग यूरोपीय विद्वानों जैसे फ्रांस में जोसेफ मिस्ले और जर्मनी में फ्राइडरिक एंजेल्स द्वारा किया गया। अंग्रेजी में इस शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम दार्शनिक एवं अर्थशास्त्री अर्नोल्ड द्वारा किया गया। तो ये ध्यान रखेंगे PCS वाले, ठीक है, यूपीएससी यूपीएससी वालों को इस पर ध्यान देने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये थोड़ा सा PCS वाले ध्यान रख लेंगे।
ब्रिटेन के औद्योगिक विकास में 1760 और 1820 के बीच हुए थे। इस दौरान ब्रिटेन में जॉर्ज तृतीय का शासन था, जिसके बारे में टॉयनबी ने ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय में कई व्याख्यान दिए। उनमें व्याख्यान, उनके व्याख्यान उनकी असामयिक मृत्यु के बाद अठारह सौ चौरासी में एक पुस्तक के रूप में प्रकाशित हुए, जिसका नाम था lectures on the industrial revolution in England, popular popular addresses, notes and other fragments. तो ये इंग्लैंड में औद्योगिक क्रांति पर व्याख्यान, लोकप्रिय अभिभाषा टिप्पणियाँ और अन्य अंश। तो ये इतना लंबा चौड़ा याद करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। लेकिन हाँ, एक बात बताइए कि अठारह सौ अठारह सौ चौरासी में कुछ हुआ था? आधुनिक history के बारे, आधुनिक history का ये चैप्टर है थोड़ा सा, सॉरी आधुनिक history का ही टॉपिक है। बताइए क्या हुआ था, कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। चलिए मैं ही बता देती हूँ। अठारह सौ चौरासी में क्या हुआ था? मद्रास मद्रास महाजन सभा का, मद्रास महाजन महाजन सभा को स्थापित किया गया था। ध्यान रखेंगे, पूछ लेता है, स्थापित किया गया था। किसने किसने किया था? तो एक तो आ, आ, एम राघवाचारी थी, राघवा राघवाचारी। दूसरे कौन थे? दूसरे थे अय्यर करके थे, अय्यर, ठीक है, सुब्रमण्यम अय्यर ही थे शायद, नाम एग्जैक्ट याद नहीं आ रहा है। और तीसरे थे आनंद चार्लू, आनंद चार्लू, ये ध्यान रखेंगे। और आपसे पूछ लेगा कि इसका उद्देश्य क्या था, उद्देश्य क्या था इसका? ये जो ये मद्रास महाजन सभा स्थापित किया गया था, इसका उद्देश्य ये था कि ये जो स्थानीय गतिविधि, स्थानीय गतिविधियों गतिविधियों को समन्वित करके मद्रास प्रेसिडेंसी प्रेसिडेंसी के माध्यम से जो भी खुफिया जानकारी आती थी, जो भी खुफिया जानकारी आती थी, उस पे ध्यान केंद्रित करना, ध्यान केंद्रित करना कि हाँ जब ये लोग ऐसी प्लानिंग कर रहे हैं, पेन में पता नहीं आज क्या हो रहा है, सही से लिखा नहीं जा रहा है, ध्यान केंद्रित करना। तो क्या होता था कि ये जो ब्रिटिश थे उनके रणनीतियों पर ध्यान रखते थे कि वो क्या रणनीति बना रहे हैं। तो जो खुफिया जानकारी इनको मिलती थी तो ये स्थानीय लेवल पे भी लोगों को जोड़ते थे। और किसी भी चीज़ में यदि आप स्थानीय लोगों को भागीदार करके चलते हैं तो वो ज़्यादा ही सक्सेस रहता है, क्योंकि स्थानीय लोगों का मैटर स्थानीय लोग ही अच्छे से समझेंगे, शहर वाले उतना नहीं समझ पाएंगे। तो ये स्थानीय लोगों को भी समन्वित करते थे और वो क्या स्ट्रेटजी बना रहे हैं, क्या क्या योजनाएं बना रहे हैं ब्रिटिश वाले, उसको ध्यान में रख करके फिर ये अपने हिसाब से अपनी योजना बनाते थे। ठीक है, तो बॉम्बे प्रेसिडेंसी भी है, वो अठारह सौ पचासी में हुआ था। फिर आपका इंडियन एसोसिएशन है जिसका अठारह सौ इक्यावन में हुआ था। तो ये सारे जो ऑर्डर्स पूछ लेते हैं तो इसका आप ध्यान रखेंगे। अब यहाँ पर देखिए, कह रहा है कि ब्रिटेन क्यों, यानी औद्योगिकीकरण ब्रिटेन में ही क्यों हुआ, इसके कहने का ये मतलब है। तो ब्रिटेन पहला देश था जिसने सर्वप्रथम आधुनिक औद्योगिकीकरण का अनुभव किया था। यह सत्रहवीं शताब्दी से राजनीतिक दृष्टि से सुदृढ़ एवं संतुलित रहा था और इसके तीनों हिस्सों इंग्लैंड, वेल्स और स्कॉटलैंड पर एक ही राजतंत्र यानी सम्राट का एक छत्र शासन रहा था। इसका अर्थ यह हुआ कि संपूर्ण राज्य में एक ही कानून व्यवस्था, एक ही सिक्का और एक ही बाजार व्यवस्था थी। तो सबसे बड़ी बात तो यही है कि यहाँ पर कोई अलग नहीं था, एक तरीके से कह सकते हैं केंद्रीकृत शासन था यहाँ पे। इस बाजार व्यवस्था में स्थानीय प्राधिकरणों का कोई हस्तक्षेप नहीं था, यानी वे अपने इलाके से होकर गुजरने वाले माल पर कोई कर नहीं लगा सकते थे, जिससे कि उसकी कीमत बढ़ जाती। सत्रहवीं शताब्दी के अंत तक आते आते मुद्रा का प्रयोग विनिमय यानी आदान प्रदान के माध्यम के रूप में व्यापक रूप से होने लगा। तब तक बहुत से लोग अपनी कमाई वस्तुओं की बजाय मजदूरी और वेतन के रूप में पाने लगे। इससे लोगों को अपनी आमदनी से खर्च करने के लिए अधिक विकल्प प्राप्त हो गए और वस्तुओं की बिक्री के लिए बाजार का विस्तार हो गया। तो आप अब कॉन्सेप्ट समझ ही गए होंगे। अठारहवीं शताब्दी में इंग्लैंड एक बड़े आर्थिक परिवर्तन के दौर से गुजरा था, जिसे बाद में कृषि क्रांति कहा गया। यह एक ऐसी प्रक्रिया थी जिसके द्वारा बड़े जमींदार ने अपनी ही संपत्तियों के आसपास छोटे छोटे खेत खरीद लिए और गांव की सार्वजनिक जमीनों को घेर लिया। इस प्रकार उन्होंने अपनी बड़ी बड़ी भू संपदाएं बना ली, जिससे खाद्य उत्पादन की वृद्धि हुई। इससे भूमिहीन किसानों और गांव की सार्वजनिक जमीनों पर अपने पशु चराने वाले चरवाहों एवं पशुपालकों को कहीं और काम धंधा तलाशने के लिए मजबूर होना पड़ा। उनमें से अधिकांश लोग आसपास के शहरों में चले गए। तो जाहिर सी बात है, जब उनके पास कोई स्रोत ही नहीं होगा तो स्रोत ढूंढेंगे ही बेचारे, तो इसलिए वो लोग क्या किए कि शहरों में चले गए अधिकांश लोग। ठीक है, शहर व्यापार और वित्त। अब यहाँ पर ये जो औद्योगिक ब्रिटेन में क्यों हुआ, क्योंकि वहाँ पर एक तो अस्थायी शासन था, अस्थाई शासन, ठीक है, शक्तिशाली था वहाँ का जो भी सम्राट था, एक तरह का ही कानून था। ये कीवर्ड्स हैं, ऐसे लिख लीजिए, लिख लीजिएगा आप लोग। एक तरह का ही कानून था, एक तरह की ही मुद्रा प्रणाली थी, ठीक है। सारी शक्ति किसमें थी? सारी शक्ति सम्राट में या कह सकते हैं शासक में था। तो यही सारी चीज़ें थी जो ब्रिटेन में औद्योगिकीकरण का कारण बनी। बाकी और भी भौगोलिक विशेषताएं रही थी, तो ये बस उसमें भौगोलिक विशेषताएं ही बताया है। शहर व्यापार कैसे होता था, ठीक है, वित्त प्रणाली क्या थी, तो ये पढ़ने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इसमें कुछ भी नहीं है जो एग्ज़ाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण हो। ये mains के हिसाब से इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर प्री के लिए कुछ भी नहीं मिल रहा है, तो इसलिए इसको हम लोग छोड़ते हुए चलेंगे। यहाँ भी आपका कुछ भी नहीं है। ये पूरे टोटल mains के ही क्वेश्चन बनेंगे कि क्या वजह था कि ब्रिटेन में ही औद्योगिक की औद्योगिक क्रांति हुई। तो आप देख रहे हैं परिस्थितियाँ, सारे संसाधन वहाँ पे मौजूद थे, पत्तन थे, बंदरगाह थे, समुद्र में आने जाने का रास्ता भी बढ़िया था, ठीक है, एक तो स्थायी वहाँ पर शासन था, एक तरीके की मुद्रा प्रणाली थी। तो ये सारी आप जो है चीज़ें वहाँ पर mains में आराम से लिख सकते हैं। तो mains के हिसाब से ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, लेकिन यहाँ पर प्री के हिसाब से अभी कुछ खास यहाँ पर दिख नहीं रहा है। फिर भी इसके एक बार हम इसको पढ़ेंगे, क्या पता इसमें कुछ फैक्ट हमारा निकल ही जाए, ठीक है। तो यहाँ तो खैर नहीं निकलेगा, यहाँ पर तो बता ही दिया कि ये इसके बारे में कोयला, लोहा, सीसा, ये संसाधनों के बारे में बताया है, ठीक है। यहाँ बीच बीच में देखते हुए चलेंगे। यहाँ भी कुछ भी नहीं, तरीका बताया गया यहाँ पर, ये भी कुछ भी नहीं है, ये भी छोड़ दीजिए। हाँ, इसको थोड़ा सा देख लेते हैं इसके बारे में। कह रहा है कि ब्रिटिश हमेशा ऊन और सन से कपड़ा बुना करते थे। सत्रहवीं शताब्दी से इंग्लैंड भारत से बड़ी लागत पर सूती कपड़ों की गांठों का आयात करता रहा था, लेकिन जब भारत के हिस्सों पर ईस्ट इंडिया कंपनी का राजनीतिक नियंत्रण स्थापित हो गया, तब इंग्लैंड ने कपड़े के साथ साथ कच्चे कपास का आयात करना भी शुरू कर दिया, जिसकी इंग्लैंड में आने पर कताई की जाती थी और उससे कपड़ा बुना जाता था। तो ये कॉन्सेप्ट बना करके क्वेश्चन यूपीएससी ने पूछा है। तो ये क्या करते थे कि यहाँ से कच्चे माल को लेके जाते थे, वहाँ पर मशीन वगैरह खूब था ही, वहाँ पर बनाते थे और क्या करते थे कि फिर वो जो बना हुआ माल था इनको क्या चाहिए था कि उसको बेचने के लिए मार्केट चाहिए था। तो वो लोग भारत को एक मार्केट के रूप में यूज करते थे, तो वहाँ से बनाया हुआ माल ला करके यहाँ पर बेचते थे। और यही वजह था कि कि पश्चिमीकरण का जो शिक्षा था, पश्चिमीकरण, उसका प्रभाव यहाँ पर डालना चाहते थे कि लोग मॉडर्न बनेंगे तो चीज़ों को खरीदेंगे, जिससे हम और सारी चीज़ें यहाँ पर लाएंगे, ठीक है। तो यही सारी सोच करके इन्होंने नीतियाँ बनाई थी, वो सारी चीज़ें आपको आगे मिलेंगी।
अठारहवीं सदी के प्रारंभिक वर्षों में कताई का काम इतनी धीमी गति से और मेहनत से किया जाता था कि एक बुनकर को व्यस्त रखने रखने के लिए आवश्यक धागा काटने के लिए दस काटने वालों अधिकतर स्त्रियां की ज़रूरत पड़ती थी। इसीलिए काटने वाले दिन भर कताई के काम में लगे रहते थे और बुनकर बुनाई के लिए धागे के इंतजार में समय बर्बाद करते रहते थे। लेकिन प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में अनेक आविष्कार हो जाने के बाद कच्ची रुई को काट कर उसका धागा बनाने और उससे कपड़ा बनाने की रफ्तार के बीच पहले जो अंतर था वह खत्म करने में सफलता मिल गई। यानी जब इन्होंने मशीनीकरण कर लिया तो जो हथकरघा के माध्यम से सूत काटते थे, चरखा के माध्यम से सूत काटते थे, तो हस्तशिल्प उद्योग कह सकते हैं तरीके से, तो उसमें बहुत टाइम लगता था और उसमें बहुत लोगों की ज़रूरत भी पड़ती थी। ऊपर से जब माल नहीं आता था तो दिन भर ऐसे ही अपना समय बिता देते थे। लेकिन जैसे ही यहाँ पर मशीनीकरण हुआ तो काम तेज़ हो गया, ठीक है। तो वही चीज़ें यहाँ पर बता रहे हैं। अब ये देखिए, एक तरफ चरखा दिखा दिया, एक तरफ ये चरखे टाइप का है। अब देखिए यहाँ पर कितने आसानी से ये ये मशीन के थ्रू देखिए यहाँ पर कैसे जल्दी जल्दी कर रहा है। ये उड़न तुरी करघे है, तो करघे से आप पता ही लग जाएगा आपको कि एक मशीन है। हाँ, म्यूल थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, म्यूल क्या है, एक मशीन है, ठीक है। म्यूल एक मशीन है, बाकी आप छोड़ सकते हैं यहाँ से। 1780 के दशक से कपास उद्योग कई रूपों में ब्रिटिश औद्योगिकीकरण का प्रतीक बन गया। इस उद्योग की दो प्रमुख विशेषताएं थी कि जो अन्य उद्योगों में भी दिखाई देती थी। कच्चे माल के रूप में आवश्यक कपास संपूर्ण रूप से आयात करना पड़ता था और जब उससे कपड़ा तैयार हो जाता था तो उन उनका अधिकांश भाग बाहर निर्यात किया जाता था। इस संपूर्ण प्रक्रिया के लिए इंग्लैंड के पास अपने, तो वही चीज़ है, यहाँ से कच्चे माल ले जाते थे और बना बनाया माल क्या करते थे, वो निर्यात करते थे अपने यहाँ से। ये भाप की शक्ति के बारे में बताया गया है, तो ये एक औद्योगिकीकरण का एक कारण ये भी था, ठीक है। तो ये छोड़ दीजिए, ये भी आप छोड़ दीजिए। ये सब mains के हिसाब से है। देख रहे हैं नहरें, नाले, भौगोलिक स्थिति के बारे में बता रहा है, यहाँ भी कुछ नहीं है, ये भी आप छोड़ सकते हैं। क्या फ़ायदा यहाँ पर टाइम देने से, इससे अच्छा है कि इसे जल्दी ख़त्म करके हम ट्वेल्थ के एन पे आएंगे, उसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बहुत सारी चीज़ें उसमें दी गई हैं। ये भी वही है, mains के हिसाब से है।
हाँ, इसको थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। कानूनों के जरिए सुधार यानी कारखाना अधिनियम वगैरह इसमें आएगा, तो वहाँ से क्वेश्चन आपके बन जाते हैं, तो इसको देख लेते हैं। सरकार औरतों और बच्चों के काम की परिस्थितियों के प्रति कितनी जागरूक थी? 1819 में कुछ कानून बनाए गए जिनके तहत 9 वर्ष से कम की आयु वाले बच्चों से फैक्ट्रियों में काम करवाने की पाबंदी लगा दी गई। तो ये देखिए एक यहाँ पर स्टेटमेंट है, ये आपको मिल जाएगा, प्रीवियस में पूछा भी है। तो ध्यान देंगे कि 9 साल के जो, 9 साल से कम उम्र के जो बच्चे थे उनको फैक्ट्रियों में काम करवाने पर पाबंदी लगा दी गई थी। फिर कह रहा है कि 9 से 16 वर्ष की आयु वाले बच्चों से काम कराने की सीमा 12 घंटे तक सीमित कर दी गई, लेकिन इस कानून में इसका परिवर्तन यानी पालन कराने के लिए आवश्यक अधिकारों की व्याख्या नहीं की गई थी। तो इसको भी थोड़ा सा ध्यान रख लेंगे कि जो 9 से 16 वर्ष के बच्चे थे उनको 12 घंटे तक काम करवाना था। अभी 12 घंटा है और कह रहे हैं कि इस पर सीमित कर दी गई है, मतलब 12 घंटे काम करवा रहे हैं। बच्चे की उम्र देखिए 9 से 16 वर्ष, यानी कितनी ख़राब कंडीशन थी उस टाइम पे, ठीक है। और उसके बावजूद भी इन्होंने उन अधिकारों की कोई मतलब व्यवस्था ही नहीं की। कहने को तो कह दिए कि हाँ ठीक है, 9 साल के बच्चे काम नहीं करेंगे, 9 साल से कम के बच्चे, और 9 से जो 16 साल के बच्चे हैं वो 12 घंटे काम करेंगे, लेकिन फिर भी उनको अधिकारी अधिकारों के लिए कोई भी व्यवस्था इन्होंने नहीं करा। संपूर्ण उत्तरी इंग्लैंड में कामगारों द्वारा इस स्थिति का भारी विरोध किए जाने के बाद 1833 में एक अधिनियम पारित किया गया, जिसके अंतर्गत 9 वर्ष से कम आयु वाले बच्चों को केवल रेशम की फैक्ट्रियों में काम पर लगाने की अनुमति दी गई। तो यहाँ पर भी मोस्ट इम्पॉर्टेंट फैक्ट्स हैं आपके लिए कि यहाँ पर क्या कर देगा कि ये जो अधिनियम है, क्वेश्चन ऐसे बना देगा कि 1833 के अधिनियम में 9 वर्ष से कम आयु के बच्चों पर काम करने पर पूर्णतः पूर्णतः प्रतिबंध लगा दिया गया। ठीक है, पहला स्टेटमेंट। दूसरा ये दे देगा कि इस अधिनियम के तहत, इस अधिनियम के तहत, थोड़ा सा आप लोग सुन लीजिएगा क्योंकि आप लोग राइटिंग समझ में नहीं आ रही होगी, पेन आज पता नहीं क्यों काम नहीं कर रहा सही से, ठीक है। इस अधिनियम के तहत 9 वर्ष से कम आयु के बच्चों को केवल केवल रेशम फैक्ट्री या कारखाने जो भी हो, फैक्ट्रियों में काम करने की अनुमति थी। ठीक है, निम्नलिखित में से सही कथन चुनिए। पहला दे देगा ए, केवल एक सही, दूसरा आपका दे देगा केवल दो सही, सी आपका दे देगा दोनों सही, और डी आपका दे देगा उपर्युक्त में से पता नहीं क्या हो रहा है, में से कोई नहीं। ठीक है, तो यहाँ पर अगर आपको लगेगा कि अब हमेशा अगर यही थिंकिंग बना के चलेंगे कि यहाँ पर तो केवल दिया है तो दो को तुरंत आप हटा देंगे, जैसे दो को हटाएंगे तो दो तो होगा नहीं, और आपको लगेगा कि हाँ सही है, नौ साल से कम उम्र का बच्चा है तो भला इसको क्यों काम करने देंगे, तो इसका मतलब कि इसको पूर्णतः प्रतिबंधित नहीं किया गया होगा, ए सॉरी पूर्णतः प्रतिबंधित कर दिया गया होगा, और आप लगा के चले आएंगे ए। ठीक है, जो कि ये गलत है। इसका आंसर क्या होगा? ये आंसर होगा केवल दो, क्योंकि ये इसको यहाँ पर साफ साफ कह रहा है कि इस अधिनियम में रेशम की फैक्ट्री में काम करने पर अनुमति बच्चों को दी गई थी, लेकिन इससे पहले कोई कानून नहीं बना था। सॉरी, इससे पहले जो 1819 में कानून बना था उसमें ये कहा गया था कि जो नौ, यहाँ पर ध्यान देंगे कि नौ वर्ष से कम उम्र के जो बच्चे हैं काम नहीं करेंगे। ठीक है, और जो नौ से सोलह वर्ष हैं वो काम करेंगे कितने घंटे? बारह आवर्स। तो ये भी चीज़ें आप ध्यान में रखेंगे। ठीक है, दोनों में यहाँ से आपको कंफ्यूज कर देगा, तो इन दोनों को आपको ध्यान में रख करके चलना है। अब कह रहा है कि बड़े बच्चों के लिए काम के घंटे सीमित कर दिए गए और कुछ फैक्ट्री निरीक्षक की व्यवस्था कर दी गई, जिससे कि अधिनियम के प्रवर्तन तथा पालन को सुनिश्चित किया जा सके। अंततः अठारह में 30 वर्ष से भी अधिक लंबे अरसे तक आंदोलन चलने के बाद 10 घंटा विधेयक पारित कर दिया गया। इस कानून ने स्त्रियों और युवकों के लिए काम के घंटे सीमित कर दिए और पुरुष श्रमिकों के लिए 10 घंटे का दिन निश्चित कर दिया।
ठीक है, तो यहाँ पर देखिए केवल पुरुष के लिए किया, देख रहे हैं, कह रहा है कि घंटे सीमित कर दिए और पुरुष श्रमिकों के लिए दस घंटे का काम निश्चित किया। यानी यहाँ पर महिलाओं का कितना किया ये बताया नहीं गया। अगर आप ध्यान देंगे यहाँ पर, यहाँ पर अगर महिलाओं का भी दस घंटे होता तो यहाँ पर लिख देता कि पुरुष एवं महिलाओं के कार्य के घंटे को दस घंटे कर दिया गया, लेकिन यहाँ पर महिलाओं का नहीं दिया, केवल पुरुष का दिया है। तो ये भी चीज़ें आप ध्यान में रखेंगे। ये अधिनियम कपड़ा उद्योगों पर भी लागू होते थे, खनन उद्योग पर नहीं। अब देखिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट फैक्ट्स हैं आपके। आपको ये लगेगा कि कपड़ा पर लागू हो रहा है तो खनन पे क्यों नहीं लागू होगा, तो ध्यान रखिएगा ये जो अधिनियम थे ये उन्नीस सौ अठारह सौ सैंतालीस के, सॉरी उन्नीस सौ सैंतालीस में तो हम आज़ाद हो गए थे, अट्ठारह सौ सैंतालीस के जो ये नियम थे इसमें क्या किया गया था कि ठीक है आप दस घंटे काम करना, पुरुषों के लिए बोल दिया गया कि ठीक है आप दस घंटे काम करना, लेकिन ये जो नियम थे ये खनन उद्योग पर लागू नहीं होते थे। सरकार द्वारा स्थापित 1842 के खान आयोग ने यह उजागर कर दिया कि खानों में काम करने की परिस्थितियाँ वास्तव में 1833 के अधिनियम के लागू होने से पहले कहीं अधिक खराब हो गई हैं। ठीक है, फिर आगे कह रहा है कि 1833 के अधिनियम के लागू होने से अच्छा ही तो हो गया, क्योंकि पहले अधिक संख्या में बच्चों को कोयला खानों में काम पर लगाया जा रहा था। 1842 के खान और कोयला खान अधिनियम ने 10 वर्ष से कम आयु के बच्चों और स्त्रियों को खानों में नीचे काम लेने पर पाबंदी लगा दी। तो ध्यान देंगे ये चीज़ कि ये जो 1833 का जब एक्ट नहीं आया था तो जो बच्चे थे, जो स्त्रियां थीं, उनको क्या किया जाता था कि खानों में काम करने के लिए लगा देता था और उसके लिए भी इनके घंटे तय नहीं थे। ठीक है, घंटे तय नहीं थे, जबकि यहाँ पर सैंतालीस में क्या हुआ कि घंटे तय कर दिया। और ये सारे मामले उजागर कब हुए थे, तो बयालीस में जब खान अधिनियम आया तो उसमें ये सारे कारनामे जो हैं वो उजागर किए गए। तो इसमें कह रहा है कि जब ये अधिनियम आया तो 10 वर्ष से कम आयु के बच्चों और स्त्रियों में खानों के नीचे काम लेने पर पाबंदी लगा दी। तो यहाँ पर केवल पुरुषों के लिए, अभी देखिए यहाँ पर बोला ना कि पुरुषों, पुरुष श्रमिकों के लिए 10 घंटे निश्चित कर दिए गए, लेकिन महिला और बच्चों पर यहाँ पाबंदी लगा दी गई कि महिला और बच्चे खानों में काम नहीं करेंगे। तो ध्यान देंगे यहाँ पर, यहाँ पर आपको घुमा देगा कि जब ये आया था अट्ठारह सौ सैंतालीस का अधिनियम जब आया था, इस पे घंटे को लेकर के 10 घंटा विधेयक अधिनियम आया था, जो कि घंटे को लेकर के सीमित करना था काम के घंटे को, तो यहाँ पर पुरुषों और महिलाओं का जो काम करने का घंटा था उसको 10 घंटे कर दिया गया। तो ध्यान देंगे यहाँ पर महिलाओं को पूर्णतः क्या किया गया, महिला के लिए महिला के लिए काम बंद कर दिया गया, ठीक है, बच्चों के लिए, लेकिन पुरुषों के लिए यहाँ पर दस घंटे निश्चित किए गए। तो ये चीज़ें आप ध्यान में रखेंगे, ठीक है। फील्डर्स फैक्ट्री अधिनियम ने अठारह में यह कानून बना दिया कि 18 साल से कम उम्र के बच्चों और स्त्रियों से 10 घंटे प्रतिदिन से अधिक काम न लिया जाए, ठीक है। अठारह में फिर क्या हुआ, दोबारा से इन्होंने फिर संशोधन किया और क्या बोला इस बार, ये फील्डर्स फैक्ट्री अधिनियम ने बोला कि एक काम करते हैं कि जो 18 साल से कम उम्र के बच्चे हैं और स्त्रियां हैं, इन्हें 10 घंटे प्रतिदिन से काम न लिया जाए, यानी काम तो लिया जाए लेकिन 10 घंटे प्रतिदिन से अधिक काम न लिया जाए। अब देखिए, अब ये करें कि नहीं नहीं बंद मत करो, काम तो लो, लेकिन क्या करो कि 10 घंटे से ज़्यादा काम मत लो। इन कानूनों का परिवर्तन फैक्ट्री निरीक्षकों के द्वारा किया जाता था, लेकिन यह कठिन काम था। निरीक्षकों का वेतन बहुत कम था और प्रबंधक उन्हें रिश्वत देकर आसानी से उनका मुंह बंद करवा देते थे। दूसरी ओर बच्चों के माता-पिता भी उनकी आयु के बारे में झूठ बोलकर उन्हें काम पर लगवा देते थे ताकि उनकी मजदूरी से घर का खर्च चलाने में सहायता मिले। तो जाहिर सी बात है, बहुत गरीबी थी, तो बच्चे होते थे तो झूठ बोल देते थे कि मेरा बच्चा इतने साल का है। फिर वहाँ पर जो प्रबंधक होते थे उस खानों के जो देख रेख करते थे उनको घूस देते थे कि लो भाई ये रिश्वत ले लो आप, और रिश्वत लेकर के बोल देना कि हाँ मैंने इनके बच्चों को देखा था, इनके बच्चे का मेरे पास सब कुछ है, और बच्चा सच में आ, बहुत कम एज का नहीं है, बच्चे का एज सही है, वो काम कर सकता है। तो बेचारे की मजबूरी थी, तो इस तरीके से वो क्या करते थे, इसको रिश्वत खिला करके अपने बच्चों को भी काम पर लगा लेते थे ताकि घर का खर्च चलाने में सहायता मिल सके। तो यहाँ से क्वेश्चन आपका कई सारा बना हुआ है, तो इसको ध्यान से आप एक बार पढ़ लीजिएगा कि 1819 के अधिनियम में क्या था, तुलना करके पढ़िएगा। फिर 1833 में क्या हुआ, फिर 1842 में क्या हुआ और 1847 में क्या हुआ। तो ये आपके लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, ये सारी चीज़ें आप ध्यान में रखेंगे। और ये भी देखिएगा कि जो अठारह सौ सैंतालीस का था उसने महिलाओं हेतु काम बिल्कुल बंद कर दिया था, लेकिन जब ये फील्डर्स फैक्ट्री अधिनियम ने दोबारा से इसको वो किया, इस पर संशोधन किया, विचार विमर्श किया, तब इसने बोला कि नहीं नहीं महिलाओं के लिए भी कर दो, लेकिन दस घंटे से ज़्यादा मत करना, बच्चों के लिए भी कर दो। तो ठीक है, तो ये सारी चीज़ें जो हैं आपको अच्छे से याद होनी चाहिए, क्योंकि यहाँ से आपका बन सकता है और यहाँ पर आप कंफ्यूज रहेंगे अगर आपको अच्छे से याद नहीं होगा तो। अब देखते हैं औद्योगिक क्रांति के विषय में तर्क वितर्क। 1970 के दशक तक इतिहासकार औद्योगिक क्रांति शब्द का प्रयोग ब्रिटेन में 1870 के दशक से 1820 के दशक के बीच हुए औद्योगिक विकास और विस्तारों के लिए करते थे, लेकिन उसके बाद इस शब्द के प्रयोग को अनेक आधार पर चुनौती दी जाने लगी। दरअसल औद्योगिकीकरण की क्रिया इतनी धीमी गति से होती रही कि इसे क्रांति कहना ठीक नहीं होगा। तो ये सब छोटे तर्क वितर्क है, इससे हमें कोई वो नहीं है, ये mains के हिसाब से है।
यहाँ भी नहीं है कुछ भी, ठीक है। जिस तरीके से ये भी ख़त्म हो गया हमारा। तो यहाँ से मैं सारा पढ़ चुकी हूँ, ये बिल्कुल भी इम्पॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। यहाँ से कुछ भी नहीं है जो आपके एग्ज़ाम के लिए महत्वपूर्ण हो। तो इस तरीके से आपका एलेवेंथ की जो एन सी थी ये भी ख़त्म हो चुकी, ठीक है। अब हम ट्वेल्थ की एन सी को अच्छे से पढ़ेंगे, उसमें बहुत सारे आपके एग्ज़ाम के दृष्टि से महत्वपूर्ण फैक्ट्स हैं, कॉन्सेप्ट हैं और mains के भी हिसाब से काफ़ी सारी चीज़ें दी गई हैं, तो उसको अच्छे से करेंगे हम। वो काफ़ी बड़ा भी है और इसमें जो था, जितना था, जितना हाईलाइट किया गया बस उतना ही आपको देखना है, बाकी चीज़ें इसमें आपको बिल्कुल नहीं देखनी है। और नीचे तो बिल्कुल मत आइएगा दसवें चैप्टर के बाद से, क्योंकि इसमें कुछ भी नहीं है जो एग्ज़ाम के दृष्टि से महत्वपूर्ण हो। वो थोड़ा सा कारखाना अधिनियम ही आपके लिए इम्पोर्टेंट था, तो इसलिए उसको थोड़ा सा आप लोग देख लीजिएगा। तो इसको हम यहीं पर ख़त्म करते हैं, कल से हम लोग ट्वेल्थ के एन सी पढ़ेंगे अच्छे से। तो इसी के साथ इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। आप सभी को हमारे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।